नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और दोस्तों हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ICC men's cricket world cup qualifier league दूसरी की ओडीआई मुकाबले के बारे में, जो खेला जाना है यूएई और यूएसए दोनों ही टीमों के बीच में। दोस्तों टूर्नामेंट ये काफ़ी लंबा है, 2019 से लेकर 2023 तक ये टूर्नामेंट चलने वाला है। इसमें सात टीमें शामिल होती हैं। दोस्तों दूसरी लीग चल रही है, यानी पहली लीग एक बार समाप्त हो चुकी है। तीन लीगों में ये टूर्नामेंट पूरा खत्म होने वाला है और तीनों लीगों में जो भी दो टीमें टॉप पर रहती हैं वो दोस्तों वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई करती हैं। तो उसी के अंतर्गत आज ये मुकाबला खेला जाना है। दोस्तों आपको बता दें यूएई टीम ने अभी तक इस टूर्नामेंट में 21 मुकाबले खेले हैं, 11 मुकाबले जीते हैं और 9 मुकाबलों में इन्हें हार मिली है। वहीं एक मुकाबला ऐसा रहा है जिसका किसी प्रकार से कोई रिजल्ट नहीं निकला है। वहीं अगर बात करें यूएसए के बारे में तो 19 मुकाबले इन्होंने खेले हैं, 9 मुकाबले जीते हैं और 10 मुकाबलों में इन्हें हार मिली है। यानी यहाँ से देखें तो लगभग दोनों ही टीमें यहाँ पर समान दिख रही हैं। लेकिन बात करें अपन पिच रिपोर्ट के बारे में तो मूसा क्रिकेट ग्राउंड में ये मुकाबला खेला जाना है और यहाँ पर पिछले जो चार मुकाबले हुए हैं दोस्तों, हाल ही में कुछ ही दिन के अंतर वो चार मुकाबले हुए हैं। चारों मुकाबलों की बात करें तो दो मुकाबले यूएसए ने खेले हैं और दो मुकाबले यूएई टीम ने खेले हैं। बात करें तो एक मुकाबले में ये दोनों ही टीमें दोस्तों आपस में खेली हैं। तो उसी मुकाबले की पहले बात करते हैं। तो दोस्तों उस मुकाबले में 203 रन यूएई टीम ने बनाए थे, 204 रन बड़ी आसानी से दोस्तों यूएसए ने यहाँ पर चेस कर लिए थे। वहीं अगर बात करें अभी तक टूर्नामेंट में दोनों ही टीमें तीन बार आमने सामने हो चुकी हैं और तीनों मुकाबलों में दोस्तों यूएसए की टीम ने बाजी मारी है। तो यहाँ पर एक बार हम फिर कह सकते हैं कि यूएसए टीम का पलड़ा आज के मुकाबले में भी भारी रहने वाला है। दोस्तों बात करें यदि ग्राउंड के बारे में तो यहाँ पर एवरेज स्कोर 222 का आपको देखने को मिलने वाला है। पिछले चार मुकाबलों के यदि स्कोर की बात करें तो एक सौ इकहत्तर, दो सौ तीन, दो सौ पंद्रह और दो सौ तीन सौ रन का स्कोर बना है। तो 203 का स्कोर बना है, ये दोनों ही टीमों जब आपस में खेली थी उस टाइम पर ये स्कोर दोस्तों बना था। और विकेटों की बात करें तो चारों मुकाबलों में टोटल दोनों ही टीमों के साठ विकेट यहाँ पर गिरे हैं। यानी बात करें तो काफ़ी ज़्यादा विकेट यहाँ पर गिरते हैं। उसी हिसाब से दोस्तों हम भी अपने बॉलरों को ज़्यादा प्रेफरेंस देने वाले हैं। दोस्तों अब तैयार करने वाले हैं हम अपनी टीम, देखने वाले हैं किस प्रकार के प्लेयर्स को हम अपनी टीम में शामिल करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आपको बता दें दोस्तों, दोनों ही टीमों की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा मुकाबले दोनों ही टीमों ने अभी तक खेले हैं, इसलिए हम करंट फॉर्म यानी पिछले छः छः मुकाबलों की यहाँ पर बात करेंगे दोनों ही टीमों के प्लेयरों के बारे में। यानी पिछले छः छः मुकाबलों में करंट फॉर्म हमको मालूम चल जाएगा और उसी के हिसाब से हम अपनी टीम तैयार करने वाले हैं। तो शुरुआत करने वाले हैं विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ में। लेकिन दोस्तों उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ दोस्तों फाइनल अपडेट के लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन जरूर करना पड़ेगा। तो TELEGRAM CHANNEL पर ही हम आपको फाइनल अपडेट जो भी टॉस के बाद आती है वो देते हैं और यहीं पर हम ग्रैंड लीग और हेड टू हेड लीग की टीमें भी आपको प्रोवाइड कराते हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, वीडियो आपको पसंद आने वाली है दोस्तों, तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और दोस्तों अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। दोस्तों आप जीत रहे हो, औरों को भी आप मौका दीजिएगा।
तो शुरुआत करते हैं अपन विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ में। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे अपन मोनांक पटेल के बारे में। मोनांक पटेल अपनी टीम यूएसए के लिए नंबर तीन पर बल्लेबाजी करते हैं और पिछले छः मुकाबलों की बात करें तो कंटिन्यूसली दोस्तों स्कोर कर कर दे रहे हैं। बात करें पहले मुकाबले में आठ, इसके बाद अड़तीस, इसके बाद दोस्तों छप्पन, इसके बाद उनतीस, छत्तीस और उनचास रन की पारी इनके बल्ले से निकली है। यानी ड्रीम टीम का ये हर बार हिस्सा रहे हैं, तो ऐसे में आप इन्हें अपनी टीम में जरूर शामिल कर कर चल सकते हैं। वहीं अगर बात करें दोस्तों विर्तिया अरविंद के बारे में तो अठासी परसेंट लोगों ने इन्हें टीम में सेलेक्ट किया है। दोस्तों आपको बता दें यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा पॉइंट दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ये पॉइंट दोस्तों शुरुआती टूर्नामेंट के रहे हैं। यानी बात करें पिछले छः मुकाबलों के बारे में तो इनके बल्लेबाजी में ज़्यादा पॉइंट देखने को नहीं मिले हैं। हालांकि लास्ट मुकाबले की बात करें तो यहाँ पर चौवन रन इन्होंने बनाए हैं, लेकिन उसके पहले इनके बल्ले से ज़्यादा स्कोर नहीं निकले हैं। बात करें तो अभी तक दोस्तों दो ही बड़ी पारियां हमें देखने को मिली हैं पिछले छः मुकाबलों में, चौवन और इकतीस रन की। तो ऐसे में आप इस प्लेयर को दोस्तों लेकर चल सकते हैं, लेकिन खासतौर पर ध्यान रहे हम बॉलर्स पर ज़्यादा प्रेफरेंस आज के मुकाबले में देंगे। दोस्तों बिटिया अरविंद नंबर तीन पर बल्लेबाजी यूएई के लिए करते हैं। यानी यहाँ से देखें तो दोनों ही विकेट कीपर ठीक हैं, लेकिन यहाँ से दोस्तों हम मोनांक पटेल के साथ जाना पसंद करेंगे। अब बात करेंगे बल्लेबाजों के बारे में। सबसे पहले चिराग सूरी अठासी परसेंट लोगों ने टीम में शामिल किया है अपनी टीम के लिए। यूएई के लिए दोस्तों ओपन करने ये आते हैं और छः मुकाबलों की बात करें तो दो मुकाबले में इनका स्कोर हमें ठीक देखने को मिला है। पहले मुकाबले में छः, इसके बाद एक, इसके बाद दोस्तों छब्बीस, सिक्सटी नाइन और बात करें तेईस और लास्ट मुकाबले में चार रन की पारी हमें देखने को मिली है। अब यहाँ से देखें दोस्तों नंबर टीम के लिए ओपन कर रहे हैं और जैसा कि हम बता रहे हैं बॉलिंग में पेस बॉलरों को मददगार रहने वाली है, तो ऐसे में हो सकता है आज इनका विकेट जल्दी गिर जाए, लेकिन सेफ टीम के तौर पर आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। बात करेंगे सीपी रिजवान के बारे में। दोस्तों इनके पुराने रिकॉर्ड्स भी काफ़ी अच्छे हैं और लगातार अपनी टीम के लिए शानदार परफॉर्मेंस करते हुए आए हैं। मिडिल ऑर्डर में ये बल्लेबाजी करते हुए आपको दिखने वाले हैं। बात करें पिछले छः मुकाबलों के बारे में तो छः से पाँच छः में से पाँच मुकाबलों में शानदार स्कोर इनके बल्ले से देखने को मिला है। दोस्तों बात करें पहले मुकाबले में छत्तीस, इसके बाद चालीस, एक मुकाबला ऐसा रहा जिनमें स्कोर इनके बल्ले से चार रहा, लेकिन अगले तीनों मुकाबलों में जो कि लास्ट मुकाबले रहे हैं दोस्तों वहां पर शानदार परफॉर्मेंस इनके बल्ले से रहा है। तो आप इन्हें आसानी से कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों ये पार्ट टाइम बॉलिंग भी करते हैं और हालांकि पिछले दो मुकाबलों में बॉलिंग नहीं की है, लेकिन उससे पहले एक मुकाबले में पाँच ओवर फेंके हैं और एक विकेट निकालकर अपनी टीम के लिए भी दिया है। अब बात करें दोस्तों मल्होत्रा के बारे में तो काफ़ी कम लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। इसकी सबसे बड़ी वजह दोस्तों पिछले चार मुकाबलों में टीम ने इनको ड्रॉप किया है। वहीं बात करें इसके पहले के दो मुकाबलों के बारे में तो वहां पर छत्तीस और सत्रह रन की पारी इनके बल्ले से देखने को मिली है और पांचवें नंबर पर ये आपको बल्लेबाजी करते हुए दिखने वाले हैं। अब बात करेंगे दोस्तों आरोन जोन्स के बारे में। अस्सी लोगों ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है। नंबर चार पर यूएसए के लिए दोस्तों बैटिंग करते हुए दिखने वाले हैं और छः में से पिछले तीन मुकाबले इन्होंने नहीं खेले हैं, लेकिन लास्ट के जो तीन मुकाबले खेले हैं वहाँ पर ऑलराउंडर परफॉर्मेंस दोस्तों इन्होंने किया है। वहाँ पर बात करें तो पैंतीस, अड़तीस और पंद्रह रन की पारी खेली है। वहीं दोस्तों लगभग तीन ओवर ये आपको कंफर्म कर कर देने वाले हैं और ऐसे में अभी तक एक विकेट भी अपनी टीम के लिए पिछले तीन मुकाबलों में निकाल कर दिया है। तो एडम जोन्स को दोस्तों आप आराम से अपनी टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। वहीं अगर बात करें अपन गजानंद सिंह के बारे में तो पंद्रह ही परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है, लेकिन दोस्तों आपको बता दें इन्होंने टूर्नामेंट में मुकाबले काफ़ी कम खेले हैं। दोस्तों आप ये पॉइंटों को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं, काफ़ी कम दोस्तों मैच इन्होंने खेले हैं, मात्र पिछले चार मुकाबले खेले हैं, इसके पहले इन्होंने कोई भी मुकाबले नहीं खेले हैं, इसलिए इनके पॉइंट कम हैं, इसलिए दोस्तों इनका सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज कम है। यानी ये प्लेयर आपके लिए ऐसा रहने वाला है जो आपको डिफरेंट पिक के तौर पर grand league, head to head league, किसी प्रकार की लीग में काम करने वाला है। अब बात करें यदि अपन गजानंद सिंह के बारे में तो मिडिल ऑर्डर में ये बल्लेबाजी करते हुए आपको दिखने वाले हैं। और रनों की यदि यहाँ से बात करें तो पहले ही मुकाबले में अड़तालीस, इसके बाद साठ, इसके बाद तेरह और लास्ट मुकाबले में इकतीस रन की पारी खेली है। यानी देखें आप पिछले चार में से तीन मुकाबलों में इनका स्कोर है और यही चार मुकाबले इन्होंने खेले हैं, जबकि हर प्लेयर ने लगभग लगभग दोस्तों पंद्रह से सत्रह मुकाबले यहाँ पर खेले हैं और इन्होंने सिर्फ चार मुकाबले खेले हैं। तो उस हिसाब से इनका सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज दोस्तों कम रहा है। आप इनको ड्रॉप कर कर नहीं चल सकते हैं, आप इन्हें अपनी टीम में शामिल कर कर जरूर चलें। बात करेंगे दोस्तों वसीम मोहम्मद के बारे में, बीस परसेंट लोगों ने टीम में शामिल किया है। टीम के लिए तो शुरुआत से ही ये यूएई के लिए ओपन करते हैं, लेकिन इस टूर्नामेंट में दोस्तों कोई खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है। पिछली छः नहीं दोस्तों पिछली आठ पारियों में इनके मात्र दो बार बड़े स्कोर रहे हैं, जो कि तैंतीस और छत्तीस के रहे हैं। बाकी स्कोर दोस्तों इनके सिंगल डिजिट में रहे हैं। तो ऐसे में दोस्तों पुराना प्लेयर है, लेकिन आप यहाँ से इनको ड्रॉप कर कर जरूर चल सकते हैं। बात करेंगे मदानी के बारे में दोस्तों, मुदानी के बारे में अठारह परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों इन्होंने भी मात्र और मात्र तीन मुकाबले खेले हैं, इनसे पहले इन्होंने टूर्नामेंट में कोई भी मुकाबले नहीं खेले हैं। तो आप यहाँ देखें कम पॉइंट के चक्कर में आप इनको ड्रॉप बिल्कुल ना करें। पिछली तीन पारियों में से दो पारियों में इनके बल्ले से सतहत्तर और सत्तर रन की पारी आई है। हालांकि एक पारी में ये आठ रन बना पाए हैं, लेकिन आप अंदाज़ा लगा सकते हैं मात्र तीन ही मुकाबले खेले हैं। तो ऐसे में आप इनको अपनी टीम में शामिल कर कर जरूर चलें। ये प्लेयर ऐसा है जो आपको दोस्तों काफ़ी फ़ायदा दिलाने वाला है, खासतौर पर स्मॉल लीग और दोस्तों हेड टू हेड लीग में। अब बात करेंगे ऑलराउंडर सेक्शन के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे रोहन मुस्तफ़ा के बारे में। दोस्तों रोहन मुस्तफ़ा पिछले चार मुकाबले इन्होंने नहीं खेले हैं, इसके बावजूद इनका सिलेक्शन ऑफ परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा है। हालांकि यदि आज इनको प्लेइंग मिलती है तो आप अपनी टीम में ज़रूर शामिल करें, क्योंकि ये एवरेज आपको सात ओवर फेंक कर देने वाले हैं और पिछले चार मुकाबलों में दो विकेट अपनी टीम के लिए निकाल कर दे चुके हैं। और दोस्तों रनों की बात करें तो पहले मुकाबले में चालीस, इसके बाद अट्ठासी, इसके बाद साठ और लास्ट मुकाबले में दो रन की पारी खेली है। इसके बाद लगातार दोस्तों चार मुकाबलों में टीम ने इनको ड्रॉप किया है। प्लेइंग मिलती है निश्चित तौर पर हम इन्हें अपनी टीम में शामिल कर कर चलने वाले हैं। अब बात करेंगे दोस्तों स्टीवन टेलर के बारे में। यूएसए के लिए काफ़ी सीनियर ये प्लेयर है, निश्चित तौर पर आपको फ़ायदा दिलाने वाले हैं। दोस्तों ये टीम के लिए ओपन करने आते हैं और इसके साथ ही दोस्तों आपको छः ओवर कंप्लीट कर कर ये देने वाले हैं, यानी एवरेज छः ओवर दोस्तों ये फेंकने वाले हैं। और दोस्तों को, कोई कोई से मैच में ये आपको पूरा स्पेल भी करते हुए देखने वाले हैं। पिछले छः मुकाबलों में तीन ही विकेट निकाल कर दे पाए हैं, लेकिन रनों की बात करें तो यहाँ पर एक मुकाबले में शानदार नाइन्टी रनों की पारी खेली है, एक मुकाबले में चवालीस और एक मुकाबले में दोस्तों चौंतीस रन की पारी खेली है। पिछले छः मुकाबलों में से तीन मुकाबलों में शानदार ये बड़ी पारी आई हैं। इसके अलावा दोस्तों सात, चौदह और चार रन की पारी आई है। यानी यहाँ से देखें तो इन्हें आप अपनी टीम में शामिल करें और कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर आप इनको ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा बात करेंगे कासिफ दाऊद के बारे में। तीस परसेंट लोगों ने टीम में शामिल किया है। छठवें और सातवें नंबर यानी देखा जाए लोअर मिडिल ऑर्डर में ये आपको बैटिंग करते हुए देखने वाले हैं। यही कारण है कि रन इनके बल्ले से ज़्यादा नहीं है। पिछले छः मुकाबलों में दो बार चौंतीस चौंतीस का स्कोर हालांकि हमें देखने को यहाँ पर मिला है। और चार ओवर ही दोस्तों ये फेंकेंगे। पिछले छः मुकाबलों में पाँच विकेट टीम के लिए निकाले हैं, इसलिए आप इनको यहाँ से ड्रॉप कर कर चलें। अब बात करेंगे निसागर पटेल के बारे में। अठारह परसेंट लोगों ने टीम में शामिल किया है। दोस्तों ये भी लोअर ऑर्डर में आपको बैटिंग करते हुए दिखने वाले हैं यूएसए के लिए। और बात करें तो रन ज़्यादा नहीं है, लेकिन सात ओवर ये आपको कर कर देने वाले हैं और पिछले छः मुकाबलों में चार ही विकेट निकाल कर दिए हैं। अब यहाँ से देखें तो आप इन दोनों को ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। लेकिन बात करेंगे हम बासिल हमीद के बारे में। दोस्तों ये ऐसा प्लेयर है जो आपको कंप्लीट दस ओवर कर कर देने वाला है और बल्लेबाजी में पाँचवें नंबर पर बल्लेबाजी करता हुआ दिखेगा। हालांकि स्कोर के बारे में बात करें तो एवरेज ही इनका स्कोर रहा है। पिछले छः मुकाबलों की बात करें तो चौदह, बीस, सत्रह, बत्तीस और दोस्तों छः रन की पारी हमें देखने को मिली है। आठ ओवर दोस्तों, नौ विकेट दोस्तों अभी तक पिछले छः मुकाबलों में ये निकाल कर दिए हैं और दस ओवर आपको कंप्लीट कर कर देने वाले हैं। तो ऐसे में बासिल हमीद को आप अपनी टीम में शामिल कर कर चलें और कोशिश करें कि आप उन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी किसी भी प्रकार की लीग में बना सकें। दोस्तों बॉलर्स की बात करते हैं तो यहाँ पर रेस्टन थेरन पिछले दो मुकाबलों में ये नहीं खेले हैं, लेकिन दोस्तों बॉलिंग की भी बात करें तो पाँच ही ओवर लगभग ये कर कर आपको देने वाले हैं। हालांकि पिछले छः मुकाबलों में पाँच विकेट निकाल कर टीम के लिए दिए हैं, पर कंप्लीट बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, इसलिए आप इनको ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। बात करें यदि अहमद रज़ा के बारे में तो नौ दोस्तों नौ ओवर ये आपको कंप्लीट कर कर देंगे, यानी पिछले छः मुकाबलों में नौ इनका एवरेज निकला है। इसका मतलब ये अपना स्पेल ख़त्म कर रहे हैं। पिछले छः मुकाबलों में नौ विकेट अपनी टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। दोस्तों एक भी मुकाबला ऐसा इनका नहीं रहा है पिछले आठ से दस मुकाबलों की बात करें तो जहां पर जिन्होंने विकेट निकाल कर ना दिया हो। तो ऐसे में दोस्तों देखें आज बॉलिंग पिच है तो आपके लिए ये ग्रैंड लीग में शानदार कैप्टन वाइस कैप्टन की भूमिका आराम से निभाने वाला है। अब बात करेंगे स्टीवनसन के बारे में। पचहत्तर परसेंट के आसपास लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। ये एवरेज आपको आठ ओवर कंप्लीट कर कर देने वाले हैं और पिछले पाँच मुकाबले इन्होंने खेले हैं, यहाँ पर सात विकेट अपनी टीम के लिए निकाल कर उन पाँच मैचों में दिए हैं। बात करेंगे जहूर खान के बारे में। आप इनको आराम से ड्रॉप कर कर चल सकते हैं क्योंकि दोस्तों एक भी मुकाबला पिछले आठ से दस मुकाबलों में ऐसा रहा है, एक भी मुकाबले में इन्होंने अपना स्पेल कंप्लीट नहीं किया है। यानी पिछले पाँच से सात मुकाबलों का एवरेज निकालें तो पाँच से छः ही ओवर ये आपको कर कर देने वाले हैं और ऐसे में विकेटों की संख्या भी मात्र एक ही पिछले पाँच मुकाबलों में निकल कर आई है। अब बात करें दोस्तों नटरावालकर के बारे में तो पिचासी परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों ये एक ऐसा प्लेयर है जो आपको कंप्लीट 10 ओवर कर कर देने वाला है और अभी तक टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाला ये गेंदबाज है। 16 विकेट अपनी टीम के लिए निकाले हैं। यूएसए के लिए दोस्तों खेलते हैं। यूएसए टीम का आज पड़ला वैसे भी भारी रहने वाला है, तो ऐसे में आप इन्हें ग्रैंड लीग में आराम से कैप्टन ट्राई जरूर करें, क्योंकि दोस्तों विकेट निकालते हैं तो ये गुच्छों में विकेट निकालते हैं। यानी देखें एक मुकाबले में तीन, एक में चार, एक में पाँच और एक में तीन विकेट निकाले हैं। पिछले चार मुकाबलों की ये हम आपसे बात कर रहे हैं, तो ऐसे में इसे आप अपनी टीम में जरूर शामिल कर कर चल सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे अपन सिद्दीकी के बारे में, थोड़ा नीचे आइएगा, पच्चीस परसेंट लोगों ने शामिल किया है टीम में। दोस्तों छः छः ओवर एवरेज ये फेंकेंगे, पिछले छः मुकाबलों में आठ विकेट टीम के लिए निकाले हैं। दोस्तों आज कोशिश करिएगा कि आप जो भी टीम बनाते हैं वहाँ पर कम से कम आपके छः से सात बॉलर टीम में ज़रूर रहें, क्योंकि आज दोस्तों स्कोर की बात करें तो दो सौ बीस के आसपास हमें स्कोर देखने को मिलेगा। वो भी दोस्तों ये एवरेज स्कोर है, यानी इससे कम ही स्कोर हमें देखने को मिलेगा। और लगभग दोनों ही टीमों के विकेटों की संख्या की बात करें तो आराम से हमें पंद्रह से सोलह विकेट यहाँ पर गिरते हुए देखने वाले हैं। दोस्तों कोशिश करिएगा कि हर बॉलर्स को हम यहाँ से कवर कर कर चल सकें। फाइनल अपडेट और फाइनल टीम हम आपको TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड कराएंगे। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बड़ी आसानी से आप वहाँ से हमसे जुड़ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।